अब जाएगा जाएगा जो लोग आ रहे हैं तो है लो दोस्तों मैं बिक्रम एक और फिर से साथ ही ओभी जो मैं बलिया के जमुआ गाउं में आ चुका हूँ और दोस्तों यह भाईया है आपका नाम भी यह वहत्म भाईया का नाम है और इन्हों शाने सबसे पहले मुबारक सर को फोन किया और मुबारक सर ने हमारा नंबर दिया पृर यह पर मैं मैं आज चुका हूँ और दोस्तों यही कहा जाता है एक दूसरे को सपोर्ट करना बहुत सारे मैं अपने वीडियों के माध्याम से उनको भी धन्यवाद देना चाहता हूं और चलिए इसके साथ देखते हैं सांप आखिर कौन सा है और यही वो इट है जहां पे सांप कई दूनों से अपना बसेरा बनाया हुआ है इसी में कहीं सांप है और चलिए सबसे पहले इस इट को एक होण से करके और फिलाच में देखते हैं सांप कौन सा है ऑस दूस्तों देखे कि सांप तो इसमें कई सारे हमें लग रहे है क्योंकि हमें आते ही हमें पहली नजर में क्यूकि इइक छूज से रहने का मतलब कुछ ने कुछ इसमें जानवर्त हो आएंगे है और दोस्तों देखिए ये केचुली है और ये जो केचुली है गिहोन सांप की लग रही है देखिए दोस्तों ये इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा की ये केचुली है और हो सकता है इसमें कई सारे सांप रहते हों इसलिए एक लॉंग लाइट टॉर्च मंगा लिजिए सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं काफी टाइम बीच चुका है लगबग दो घंटे बीच चुके हैं इट हटाते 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 और अब वो टाइम आने वाला है जबकि सांप आपको नजरों के सामने आने वाला है तो थोड़ा सा धैरे बनाए रखेगा अगर चैनल पने है तो सब्सक्राइब जरूर के लेजएगा दोस्तों देख सकते हैं यह चोटा सा कोई सांप है चलिए सबसे पहले इसको बाहर निकालते हैं दोस्तों देख सकते हैं यह सांप का पकड़ कितना तेज है काफी अंदर तक यह घुश चुका है दोस्तों हर इंसान को अपनी जान का मूह होता है और वो खुद को बचाने के लिए ऐसा कर रहा है दोस्तों देख सकते हैं यह है इंडियन ड्रेट स्नेक और देखने में यह कहीं कहीं कोब्रे की तरीके से भी दिख रही है और पतोड़ा सबका से लिजिए देखे काफी प्यारा सा सांप है यह दोस्तों धामिन सांप में जहर बिल्कूल भी नहीं होता है और यह धामिन सांप का ही बच्चा है अक्सर लोग कहते हैं कि सांप देखे अब यह गुस्य में बायुट भी कर रही है दोस्तों जब भी अक्सर यह सांप काटते हैं किसी को तो लोग जार फूक से ठीक हो जाते हैं क्योंकि इन में जहर होता नहीं है और जब भी कोई कोबरा करे इस पर करके सांप काटेंगे तो उनके अंदर जहर चला आता है और उनकी जान नहीं बच पाती है तो दोस्तो जब भी कोई भी सांप काटे आप सीधा हस्पिटल चलिए और चलिए दोस्तो कोई बड़ा सा सांप भी सिक अंदर रह रहा है उससे निकालने का प्रयास करता है और सबसे पहले इसको पैक करता है दोस्तो सापक साथ आप फ्री हैंडलिंग बिल्कुल ना करें क्योंकि ऐसे में आपकी जान को खत्रा हो सकता है चली इसको दोस्तो देख सकते हैं ये भी एक गोजर है जिसको भी लोग काफी जहरीला मानते हैं हलाग ये होते नहीं है थोड़ा बहुत जुहर होता है जैसे मद कि दमक्यों में होता है और इसे यहीं रहने दीजिए किसी ही इट में ही का तरह का है का है अब हुद कर जाएगा तो अ दोस्तों देख सकते हैं यह है इंडियन स्पेक्टिकल कोवरा आए लिया आए दोस्तों देख सकते हैं काफी खतरनाक कोवरा स्नेक है यह बले देखने में काफी छोटा है देखिए गर्मी का टाइम चला है दोस्तों सांपों का निकलना हर जगा काफी लाजमी है और ऐसे में सब को सतरकता काफी जरूरी है रखना दोस्तों देख सकते हैं यह दो सांप मिले हैं और खोदा पहाड़े निकली चुहिया तो इतने सारे ही ठाटाने के बावजूद देखिए कैसे चोटे-चोटे ही जीव आपको देखने को मिले हैं लेकिन एक इसमें से काफी जहरीला है और एक बीना जहर वाला है एक है इंडियन रैटी स्नेक और एक है इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा जिसे गेहुआन नाग फिटार के नाम से जाना जाता है जिसे हम संकर भावान का ए दोस्तो ऐसा मनजर पहली बार देखने को मिला है और यहां पर दोस्तो बताने के मुताबिक काफी बीक साइज की सांप रहते थे चुकि यह उनके अंडे बच्चे ही हैं जो इनके साथ ही यहां पे एक फैमली बना के रहते हैं काफी दिनों से अच्छा यही वाला है चार से पांच फीट का है लेकिन यह वो सांप नहीं है अभी देखिए यह जहरीला सांप है इसको फ्री हैंड नहीं पकड़ जा सकता है अगर इसे बाइट करेगा तो ऐसे जहर आपके सरीर में इंजेक्ट कर देगा और आपकी जान जा सकती है और यह सांप दोस्तो बिना यह जहर वाला है इसे आप फ्री हेंडलिंग भी पिकड़ सकते हैं लेकिन यह सिर्फ इसनेग एकस्पर्ट के लिए है क्योंकि एसम आहसे जान को खतरा हो सकता है अगर दोस्तों ये सिर्फ ये स्नेक ऐसे बाइट कर देगा कोबरा आपको सिर्फ हस्पिटल में ही बज सकते हैं और आए दिने मोते दोस्तों साप के काटने से होती रहती हैं और ऐसे हादसा हमेशा सुनने को मिलता रहता है तो इसमें कहीं न कहीं लोगों के लिला परवाहियां ही देखी गई हैं जहां कि स्नेक बाइट के बाद लोग जाड़ फुक के चकर में पड़ते हैं कांत्री के चकर में पड़ते हैं और वो उनकी जान नहीं बच पाती है अगर उनको टाइम से हस्पिटल पहुंचाया जाए वो जरूर इंसान बच जाएगा हर जिले में हर जिले के इमेजेंसी हस्पिटल गवर्मेंटेट में एंटी वेनम एबिलेबल है और जब भी स्नेक बाइट हो आप वाद पुरंत जाएं वहां पर अपना ट्रिटमेंट करा है चलिए दोस्तों इसी साथ इन दोनों को पैक करते हैं और लेके चलते हैं दूर कहें अपने सोसाइटी से दूर इनको ले जागे कहें रिलीज कर दिया जाएगा इसी जंगली और बंजर इलाकों में चलिए दोस्तों अब लेके चलते हैं इन दोनों को पैक करते हैं एक साथ चलिए दोस्तों इस साप को ऐशे फरिली पकड़ लिया गया है ताकि यह काटेगा भी to किसी को कुछ नहीं होने वाला है और इस साप के काटने से इंसान मर जाएगा इसलिए इसका मुध पकड़ा गया है नहीं तो यह साप हमें भी विबैट कर सकता है दोस्तों बहुत सारे लोग यह सुचते हैं कि बिक्रम जाएंगे और सांप को मंतर से बुला लेंगे, कहीं भी होगा तो सांप पकड़ लिया जाएगा, तो ऐसा भी कुछ नहीं है, हमारे आने से भी आपकी समस्या दूर होने वाली नहीं है, क्योंकि हमारे आने के बाद दोनों सांपो को निकाला गया है, अगर यह इट हटाने से भाईया मना कर देते, तो इन दोनों सांपो को नहीं निकाला जा सकता है, चलिए बीना टाइम को आपका भी और लेके चलते हैं, अगर वीडियो अच्छा लगा होगा, तो लाइक से ज़रूर करिएगा, और तब तक चलिए इन दोनों को पै करते हैं, तो दोस्तों आपके नजरों के सामने ही इन दोनों सांपो को पकड़ लिया गया है, और लेके चलते हैं कहे दूर, तब तक के लिए धन्यवाद के मिलता हैं, किसी नेक्स्ट वीडियो में, किसी बिजबान और इंसान की हेल्प करते है, तब तक लिए जहन